नमस्कार दोस्तों, मैं Amit Singh Bhavik. हम चाहे मस्जिद में जाएं, चाहे गिरजाघर में जाएं, चाहे गुरुद्वारे जाएं या कहीं भी धर्म स्थल पर जाएं, एक मंदिर को छोड़कर हर जगह आपको सम्मान ही मिलेगा और पैसे के लिए कोई भी आपके भावनाओं के साथ गलत व्यवहार नहीं करेगा। लेकिन एक हिंदू धर्म में एक मंदिर ही ऐसा जगह है जहाँ पर लोग पैसे के लिए भावनाओं को ठेस पहुंचाते हैं। एक भक्त को भगवान से मिलने के लिए कीमत देना पड़ता है, पैसे की कीमत। एक गरीब है तो उसके लिए अलग लाइन, एक मिडल है तो उसके लिए अलग लाइन, और जो अमीर है या ए ग्रेड के हैं उसके लिए एक अलग लाइन। ये हर जगह ज़्यादातर मंदिर में देखने को मिलता है, लेकिन किसी मस्जिद, गुरुद्वारा या चर्च में आपको कभी ऐसा नहीं मिलेगा। ऐसा क्यों? क्योंकि सिर्फ हिंदू के ही भावनाओं को हिंदू लोग ही खुद ठेस पहुंचा रहे हैं। कहने को ये भारत स्वतंत्र है, लेकिन मुझे तो नहीं लगता कि ये पूरे तरीके से स्वतंत्र है, क्योंकि बाबर से लेकर औरंगजेब तक जो jajiya कर लगता था हिंदुओं के लिए कि वो अपने भगवान से मिलने के लिए कर देते थे, पैसा देते थे, वही jajiya कर इनडायरेक्ट तरीके से आज भी जिंदा है और, और कोई jajiya कर नहीं कर रहा है। वो खुद हमारे पुजारी, हमारे पंडित, हमारे ही अपने कर रहे हैं, जो कि बहुत ही शर्मनाक चीज़ है। ऐसा मैं बहुत सी वीडियो को देखा हूँ और मैं खुद भी मंदिर में जाकर ऐसा महसूस किया हूँ। इसलिए आप समझिए, किसी के धर्म में भावनाओं को ठेस ना पहुंचाइए। कोई मंदिर में दर्शन करने जा रहा है तो उसकी बेइज्जती ना करिए पैसे के लिए। यही मैं आपसे करना चाहता हूँ। और ये jajiya कर का सोच जितना जल्दी हो सके ख़त्म करिए। ये वीडियो बनाने का मेरा मकसद किसी के भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं था, एक सच्चाई को आपके सामने रखना था। हम इनडायरेक्ट तरीके से आज भी jajiya कर में जीवित हैं, तो प्लीज़ आप सपोर्ट करिए। जय हिंद, जय भारत।